राधे राधे फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे पाव भाजी, जो कि कुछ अलग तरीके से बनाएँगे। तो मैंने पाव भाजी की सब्जियाँ को काट ली थी। एक बीट को मैंने कद्दूकस कर लिया, आधा मैंने कुकर में सब्जियों के साथ, नमक के साथ मैंने इसे सीटी लगा लिया और इसे मैश करके रख लिए। और अभी हम कढ़ाई में जीरा, हींग, कसूरी पत्ता, मिर्च, प्याज को लाल करेंगे। हमने इसलिए बीट को कद्दूकस किया था ताकि हमारी पाव भाजी का सब्ज़ी का कलर बहुत अच्छे से आ सके। तो मैंने शिमला, मटर, बीट और टमाटर को डाल के नमक के साथ सॉफ्ट कर लिया। और अभी हम मसाले डालेंगे, पाव भाजी मसाला, कश्मीरी मिर्च, थोड़ी सी हल्दी, मिर्च पाउडर, सभी को डाल के पकाते हुए मैंने इसे मैश कर लिया था। और कुकर वाली जो सब्ज़ी मैंने सीटी लगा के रखी थी, उसे भी मैश करके हम इसी में डाल देंगे। इसे हम 10 से 15 मिनट पकाएँगे। उसके बाद गरम मसाला एक चम्मच डाल के इसे ढक देंगे। फिर इसमें बटर भर के हम डालेंगे और धनिया पत्ता डाल के हम सब्ज़ी तैयार कर लेंगे। अब हम पाव को छोटे छोटे पीसेस में काटेंगे और इसे हम बटर से अच्छे से फ्राई करेंगे। तो क्रंची होने तक हमें इस पीसेस को फ्राई करनी है। हमारी ब्रेड अच्छे से फ्राई हो चुकी है और इसे हम निकाल लेंगे। निकालने के बाद इसके ऊपर हम पाव भाजी का गर्मा गर्म सब्ज़ी डालेंगे और ऊपर से हम थोड़ी नींबू का रस डालेंगे। उसके बाद नींबू का रस डालने के बाद हम इसमें चीज़ डाल रहे हैं। तो मेरे पास जो भी चीज़ थी मैंने उसी का यूज़ किया। आपके पास क्यूब वाले हो तो आप डाल सकते हैं। फिर प्याज, धनिया पत्ता, थोड़ी चाट मसाला मैंने डाला और थोड़ी नींबू का रस। ये मैंने चीज़ी वाले पाव भाजी बनाए जो कि बहुत ही अच्छी, बहुत ही yummy बनी है। हमारे घर के बच्चे को बहुत पसंद आए। आप लोग भी ज़रूर बनाएँ। संडे और सैटरडे बच्चों का छुट्टी में ये सब बनाने से बच्चे बहुत खुश होते हैं। आप भी एक बार ट्राई करें। Thank you.